आज हम बात करेंगे नमक जैतून के बारे में जिसे ओलिव साल्ट भी कहा जाता है यह आपके स्रीर से कई परकार के असेत देरोगों को ठीक करता है आज हम आपको बताएंगे कि नमक जैतून होता क्या है और किस परकार आप इससे फायदा उठा सकते हैं लेकिन अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को तुरंब्aci है और ब्र्टन को अवश्य दबाएं ताकि हमारी आने वाली सबीडियो का नोटिपीकेशन तुरंट ही आपको मिलत की हम दिरणतर अपने वीडियो के माधियम से आपको आईरवेद क्झान से रूप रूप पराते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आईए पहले समझते हैं कि नमक जैतून होता क्या है साइद आप सोच रहे होंगे कि नमक में जैतून का तेल या सिर्का मिलाकर जैतून का नमक बना गया है जबकि ऐसा नहीं है जब भी हम कोई फल फुरूट खाते हैं दाल खाते हैं या फिर सबजे खाते हैं तो उनमें प्राकरतिक तोर पर मीठा, खटा, कसैला या नमकीन टेस्ट आता है उनमें जै एक्स्ट्रेक्ट निकालकर जो मेटेरियल बनता है उसी को साल्ट कहते हैं और इसी एक्स्ट्रेक्ट को निकालकर ओस्दिया भी बनाई जाती हैं जो की बेस मेटेरियल से सतर से सो गुना ज़्यादा पावरफूल और परभावी होती है जैसे हम मेडिकल स्टोर से मेडिसन खरीते हैं और हम लेवल पर देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से साल्ट है तो वह कोई नमक नहीं होकर उनका बेस मेटेरिल होता है इसलिए जैतून का एक्स्ट्रेक्ट होने की वज़े से नमक जैतून ऐसादे बिमारियों को ठीक करने परियोग होता है इसके परियोग से यह 24 गंटे के लिए आपके स्रीर को अंदर से सैनिटाइज कर देता है और निरंतर परियोग से बिमारियों को आपको निजात दिलाता है आईए अब बात करते हैं इसके फायद होगी सबसे पहले बात करते हैं पेट संबंदी समश्याओं के लिए आज के समय में अधिकतर लोग पेट की किसी ने किसी समश्याओं से जूज रहे हैं आपको ऐसी डिटी या गैस अधिक बनती है भूख बहु ज़्यादा लगती है या बिल्कुल नहीं लगती इंडाइजेशन की समश्या है लीवर प्रोलम है बैंकर कब्ज रहती है जो की दीरे दीरे बवासीर का रूप लेती है तो ऐसी वस्ता में दो चुटकी नमक जैतून एक गिलास हलके गरम पानी में डाल कर सुबह शाम पीने से गैस एसीडिटी में तुरंट अरा मिलता है और निरंतर प्रियोग से बवासीर को जड़ से समापकर आपके लीवर को एकदम चुस्त दुरुस्त बना देता है अगर आप एकजीमा ये सुराइसे जैसी बैंकर समझे ज़े प्रेशान है तो दो चुटकी नमक जैतून और दो चुटकी कलोंजी नमक बोजन के बाद सेवन करने से सभी प्रकार की स्केन डीजिज में अस्टरी जनक रूप से फायदा मिलता है ये मोटापे के लिए भी एक राम बानोस दी है अगर आप मोटापे से प्रेशान है तो दो चुटकी नमक जैतून और एक निम्भू खारस एक गिलास हलके गरम पानी में डालकर सुबह शाम बोजन से पहले सेवन करने से आपको मोटापे से बहुत जल्द राहत मिल जाएगी अब बात करते हैं पत्री के लिए अगर आप पत्री से प्रेशान है तो दो चुटकी नमक जैतून और 30 ml पत्र चटके पत्तो करस एक कप हलके गरम पानी में बोजन से पहले सुबह शाम सेवन करने से पत्री गुल कर निकल जाती है और दुबारे बनने की संभावना काफी कम हो जाती है अगर आप कोलेस्टरोल की समझना जे प्रेशान है तो दो चुटकी नमक जैतून, एक चमच सेव का सिरका और एक कप गरम पानी में सुबह शाम कुछ दिनों तक सेवन करने से कोलेस्टरोल लेवल समन्ने हो जाता है अगर आपको कील मुहा से जाईया या पिर डार्क सरकल हो गए है तो एक कप गरम पानी में दो चुटकी नमक जैतून और 30 ml लोकी का जूश डाल कर सुबह शाम सेवन करें कुछ दिन के प्रियोग से आप देखेंगे कि आपके चेरे पर निखाराने लगेगा नमक जैतून वाकई में एक अद्बू दोस्दी है आज के लिए इतना ही मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जुड़े रहिए सवस्त और निरोग रहिए के लिए प्रियोग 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 रहिए प्रियोग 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 रहिए